Hi friends, first April को है new moon day. Okay, so new moon क्या होता है? बेसिकली एक जोडियक, किसी एक जोडियक साइन में पूरे महीने में एक बार मून एंड सन दोनों एक साथ रहते हैं। ओके, सो उसी को New Moon uh, कहा जाता है। And new moon is meant to be a day for manifestation. Okay, कैसे Manifestation के लिए? Because जब New Moon uh, आता है, New Moon का डे होता है, तो जो इमोशंस होते हैं, सबके इमोशंस, सबकी फीलिंग्स बहुत हाई लेवल पे होती है। उस दिन आपको खुद ब खुद फील होगा कि आज uh, थोड़ा इमोशनल फील कर रहे हो, इमोशन से घिरे हो, या हैप्पी या सैड या जो भी फीलिंग्स हैं, फीलिंग्स बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं उस डे पे। ओके, और हम सब जानते हैं Law of attraction में कि फीलिंग्स का कितना महत्व है जब आप Manifestation technique करने जा रहे हैं या मैनिफेस्ट करने जा रहे हैं किसी ड्रीम्स को। तो New Moon डे को क्या-क्या कर सकते हो आप लोग ताकि आप यस Manifestation को बूस्ट कर पाए एंड मैनिफेस्ट कर पाए। ठीक है, सो फर्स्ट अप्रैल को आप क्या कर सकते हो, एक तो सबसे पहली चीज़ take a good bath. Okay, कभी कभी होता है हम डेली में, कभी जल्दीबाजी में भी हम अपन you know morning का जो रूटीन होता है वो हम ख़त्म कर लेते हैं, लेकिन New Moon के डे uh, हो सके तो आप लोग अपने आप को अच्छे से नरिश कीजिए। ओके, एंड खुद की बॉडी को मतलब Self love का एक पार्ट है समझ लीजिए। ठीक है, तो ये सबसे पहले आप लोगों के लिए ज़रूर ज़रूरी है खुद को नरिश करना। खुद के लिए एक आप ये मान सकते हो कि आप अपनी हैप्पीनेस को एक नया आ, एक एक नई कवरिंग दे रहे हो। ओके, सो न्यू स्टार्ट कर रहे हो। It's a new moon, so everything is new, going to be new, absolutely नया, ठीक है, इन योर लाइफ। ये हो गया। दूसरा है कि प्लीज़ नए मून के दिन, New Moon के दिन, सारे दिन में मॉर्निंग से लेके नाइट तक, I am telling you please bar bar morning से लेके नाइट तक कभी भी किसी भी वक्त आप एक सफ़ेद रंग का कैंडल जला के उसके लॉ को देखते हुए अफर्मेशन देंगे। अफर्मेशन क्या होगा? I am very happy with this new moon. मैं इस नए मून के साथ, नई खुशियों के साथ बहुत खुश हूँ। ठीक है, मैं अपनी ज़िंदगी में नई खुशियों को आमंत्रित करता हूँ, करती हूँ। ठीक है, I am inviting all good happiness, all new happiness in my life. हर चीज़ को एक नयापन देने में अलग ही बात होती है, तो इस तरह के अफर्मेशंस आप देंगे। और हाँ, अपने Wish से रिलेटेड पॉजिटिव अफर्मेशन आप उस कैंडल में देख करके देंगे। कितनी बार देना है तो प्लीज़ 11 टाइम्स, 11 टाइम्स आप कैंडल बर्न कर लीजिए उसको देखते हुए, और फिर आप अपनी अफर्मेशंस दीजिए। ठीक है, Self love के लिए New Moon का डे बहुत ऑस्पिशियस है, बहुत ब्लेस्ड है। ओके, सो आप लोग जितना हो सके मिरर में देख के खुद को ब्लेस करें, अपनी अफर्मेशंस को मिरर में भी ज़रूर दें, लेकिन ये कैंडल वाला करना ना भूलें। कैंडल जला करके और कैंडल में देखते हुए अपनी अपनी विशेस को बोलना बहुत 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 मिराकुलस सिद्ध होगा आप लोगों के लिए New Moon के डे पे, because ऐसी एनर्जीज का फ्लो रहता है New Moon पे कि आपकी वाइब्रेशंस हाई होंगे, फीलिंग्स में आप हो ही डीप फीलिंग, और जिस फीलिंग की हमें ज़रूरत है उसको आप हैप्पीनेस के साथ जब अपनी अपनी विशेज़ के लिए बोलेंगे तो डेफिनेटली मैनिफेस्ट होगा। ओके, सो ये है। एंड यस, फर्स्ट को तो New Moon है और हम सब जानते हैं कि दो तारीख, दो अप्रैल को नवरात्रे स्टार्ट हो रहे हैं और नवरात्रे जब आते हैं तो एक अलग ही एक्साइटमेंट, एक अलग ही खुशी होती है हम लोगों के दिलों में और सबको लगता है नौ दिनों में आ, माता की पूजा करने से, आराधना करने से, कुछ ऐसे उपाय करने से हमारी विशेष ज़रूर पूरी होती है। ये विश्वास है हम लोगों का और ये विश्वास पूरा भी होता है, सिद्ध भी होता है। तो दो तारीख को, दो अप्रैल को नवरात्रों में क्या कर सकते हो, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि यस Relationship में है, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है लाइफ का, राइट, Relationship, शादी मैनिफेस्ट करना, और उनके लिए भी जो हस्बैंड एंड वाइफ हैं और अपने अपने Relationship को बहुत स्ट्रेंथ देना चाहते हैं, Love से भरना चाहते हैं, उनके लिए बहुत सिंपल सा छोटा सा उपाय, लेकिन वो रहेगा मेरी नेक्स्ट वीडियो में और वो मैं ज्ञान 24 पे अपलोड करूंगी। उसका लिंक बेशक से मैं यहाँ शेयर कर दूंगी ताकि आप लोगों को दिक्कत नहीं हो, नहीं तो आप लोग ज्ञान 24 के चैनल पे ज़रूर देखें उसको और नवरात्रि के दिन ज़रूर वो छोटा सा उपाय ज़रूर करें ताकि माता रानी की कृपा भर भर के आप सबको मिले और आप सबकी ज़िंदगी में खुशियाँ आएँ, आप लोगों के Relationship बहुत स्ट्रांग हो जाएं। एंड यस, जो लोग शादी के लिए बैठे हैं, कमिटमेंट के लिए बैठे हैं, उनको वो सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो और जो इस उपाय में आप करने जा रहे हो उस उपाय में लगाने वाली चीज़ आपकी ज़िंदगी में वो खनक लेके आए जिस खनक के लिए हम सब वेट कर रहे हैं। So that's all guys, thank you so much, God bless you all, stay positive.